हाई दिस आशीश, यू वाचिंग टीश्वीच, चलिए शुरू करते हैं अपने आज के इस टॉपिक को सो आज के इस टॉपिक में मैं आपको एक फॉर्मली से रूबरू कराऊंगा एक ऐसा फॉर्मला जो आपके डॉपिकेट लिस्ट में से सिर्फ और सिर्फ यूनिक नेम ही लेगा देगी मैं जानता हूँ कि आपको remove duplicates आता है आपको conditional formatting से भी duplicate निकालना आता है आपको true false एक compare करने के बाद भी duplicates निकालना आता है लेकिन formula से निकालना थोड़ा सा अलग है मैं आपको सिर्फ एक एक राय दूँगा कि जब भी आप किसी formula के साथ काम कर रहे हैं तो यानि कि आप अपने आपको excel में बहतर कर रहे हैं तो इसी सोच को आगे लेके चलते हैं और सीखते हैं कि unique list कैसे निकालते हैं एक formula से तो बिना time waste कि अपने इस topic को आगे बढ़ाते हैं सीरियल नंबर लिखे हैं और यहां पर नेम लिखे हैं और यहां पर city लिखी है कुछ employees की अगर आप जहां से देखेंगे तो यह नाम काफी duplicate है जैसकि आप rhythm यहां पर देख रहे हैं तो rhythm आपको नीचे भी मिल जाएगा अगर आप नैना यहां देख रहे हैं तो नैना आप तो मिरको यहां पर नाम उठके जो है वो एक ही single बार आए बले ही वो दो बार आ रहा हो बले ही वो तीन बार आ रहा हो तो यहां पर देखेंगे हम तीन फॉर्मलों की मदद लेंगे index match count if और fourth formula एक होर रहेगा जो की substitute काम करेगा index से हमेरी value आएगी math से हमारी position आएगी और count if से वो count करेगा कि वो इतनी बार आ रहा है हमारी particular range में तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने formula की और देखेंगे यह formula में जब एक पर ही पूरा लिख दूगा answer आजाएगा उसके बाद मैं deep में जाओगा कि जो अंदर अंदर formula है वो किस तरीके से काम कर रहे है और किस तरी इंडेक्स में array में क्या होता है कि जो range में से हमें data निकालना है तो वह हमारा data यह वाला है कि हमें यह print करवाना है तो इस पूरे कुछ लिए करके आप F4 प्रेस करेंगे तो यह lock हो जाएगा आप देख रहे हैं कि यहां पर dollar sign आ जोगा है कॉमा कॉमा के बाद हम match लगाएं मैं match करवाँगा और वहां से निकालूँगा एक position और पोजिशन के according आईगे हमारी value मैंने आपको बताए कि deeply मैं आपको बाद में बताऊँगा 0, यहां पर जो हमारी look up array मैं मैं दूँगा count if जोगी count करेगा और फिर यहां look up value से match होगा तो यहां मैं count if लगा देता हूं bracket open कर देता हूं range क्या रहेगे हमारी range देखे मैं यहां पर इस वाली को रखूँगा मैं आप पर सिर्फ इसको select करता हूं और इसको मैं even में stop कर देता हूं जो पहला वाला even रहेगा उसको f4 कर देना आप select करके जिससे की वो fix हो जाए और यह change होता रहा है तो देखे जब first time यह चलेगा तो यह even से even तक चलेगा जब next चलेगा तो यह even से e2 हो जाएगा फिर even से e3 even से e4 इस तरीके से data चलता जाएगा कॉमा क्राइटीरिया क्या है क्राइटीरिया हमारा रहेगा यह क्योंकि हमें ढूनना क्या है यह और इसको भी आप f4 करके लॉग कर दीजे और count if का फॉर्मला है पूरा हो तो हम ब्रैकेट बंद कर देंगे कॉमा जीरो जो की मैच के लिए हमने दिया है और ब्रैकेट पर तो देखिए यह हमारा फॉर्मला हो गया यहाँ पर तीन फॉर्मले हमने यूज करें इंडेक्स मैच काउंट इफ यह एक अरे फॉर्मला है तो इसको सिंपल एंटर मारेंगे तो अंसर नहीं आएगा लेकिन मैं F2 प्रेस करता हूं और Ctrl Shift Enter प्रेस करता हूं तो दीखे रिदिमा हमारा आंसर आगया है ओके मैं इसको नीचे तक कॉपी पेस कर देता हूं अब आप देखें व्रेदिमा नैना मिनाक्षी श्रुती नेहा अपर्णा समारिका मौनिका सना इसके बाद जो यह लिस्ट आई है यह एने आ रहा है यहां पर इसको भी हम अलक से हटा देंगे तो सबसे पहले हम इस काउंट इफ हो देख लेते हैं कॉपी करते हैं और यहा कर आ रहा है जीरो कहने का मतलब यह है कि देखें टी इवन से इवन ठीक है इस वाली रेंज में बीटू से बीफिफिटीन यानि यह नि यह सारे नाम इसवाले eवन से इवन तक इस वाली रेंज में सडच होंगे तो अब देखें यहां पर सिर्फ यूनिक नेम्स लिखा ह तो इसमें से कोई भी नाम यहां पर मैच नहीं कर रहा है इसलिए count if से हम पर आ रहा है count is zero और हम match हमने जानबूच के zero से match करवाया है जिससे की हमें पता चले कि कौन सा नाम वहां पर नहीं है जो भी नाम उस रेंजर में नहीं होगा वहां से हम उसको उठा लेंगे और उसकी position से उस value को प्रिंट करा देंगे ठीक है देखिए और अगर मैं यहां पर match के साथ आपको यहां पर दिखाऊँ तो देखिए one हुआ कि जब यहां से हम पर zero निकल के आया तो उसने इस वाले जिरो से उसको match करा और जब इसको उसको match करा तो अब इस वाली अगर हम range में देखे तो वह कौन से नंबर पर है जो पहला ही zero है अगर आप इसको f9 करके press करके देखेंगे तो पहला zero आएगा और उसके बाद भी सारे zero आएगे तो जो पहला zero आ रहा है वो first position में है तो match से ह हमारा जो आया वो पहला नंबर आया था है ना यह first आया था तो first को index ने देखा कि first position में कौन सी value है वो थी रिदिमा तो इसलिए यहां पे हम बारा रिदिमा प्रिंट होके आ गया था इसी तरीके से अगर आप देखें चलिए हम इसको देखते हैं second वाली को okay मैं इसको आपर equal to करके लेखता हूं तो धिकिंहां पर second आया है इस ने यहां पर second देखा कि second भी match नहीं हो रहा है जब second भी match नहीं हुई तो उसने फिर दुआ रहा इसको zero से match करा तो फिर इसने दिखा कि एक position कौन सी थी यह position इस list में second थी है ना तो दीखें यहाँ पर क्या हो रहा है कि यह बार बार एक बारी में सारे उसको match करेगा तो दीखें जहाँ पर भी इसका अगर इसको इस list में ना मिलेगा तो वहाँ पर one one देता रहेगा जहाँ पर नहीं मिलेगा वहाँ पर zero आएगा और उस zero को यह इस zero से match करके उसकी position के हिसाब से वहाँ पर value print करा देगा जहाँ पर उसे duplicate मिलेगा वहाँ पर पहले अगर वन आया है तो बाद में भी one आ जाएगा यहाँ पर आ रहा है तो यह दो हो गया ही किस सरीके से formula काम कर रहा है लेकिन अगर हम नीची देखे तो यहाँ पर na आ रहा है क्यों क्यों पर list पूरी खतम हो जारी उसके बाद इनको कुछ नहीं मिल रहा है तो इसको अटने हम क्या करेंगे f2 प्रेस करेंगे और स्टार्टिंग में यहाँ पर लिख देंगे if error bracket open कर देंगे अब yes में चेक करेंगा कि अगर error है तो क्या हो और अगर नहीं है तो बागी हमारा answer आएगा और अकसे साथ हम प्रेस करेंगे ctrl shift enter और इसको निचे तक paste कर देते हैं तो अगर आप देखेंगे तो आपकी जो na है वो भी हट जाएगी और सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगी एक सुन्दर सी unique list ओके तो इस तरीके से formula काम करत है मैं जानता हूं कि मुश्किल थोड़ा सा formula है और यहां पर मैं आपको बताओ कि f9 अगर में प्रेस करके आपको दिखाओ कि particular particular formula कैसे काम कर रहा है तो आपको थोड़ा और इजी होगे वो मैं यहां पर नहीं करके दिखाया पारा जिस software से मैं record कर रहा हूं वहां पर f9 आप वह से सको download कर सकते हैं तो आज की वीडियो मेरी यहीं पर कताम होती है I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो भाई कमेंट और लाइक जरूर करना और शेर करना मत भूलना नेक्स्ट वीडियो में होगा एक नए टॉपिक साथ तब तक लिए stay tune with me by take care अपना खयाल रखें और अपने परिवार का भी